नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं GO vlogs और मैं हूं आपके साथ भास्करानंद डोभाल। दोस्तों, एक मेल हथेली हमारे सामने है और हथेली में जो मणिबंध हैं, अगर उसमें रेखाएं देखें तो बहुत साफ सुथरी दिखाई दे रही हैं और साढ़े तीन रेखाएं हैं, न तो तीन है न चार हैं, साढ़े तीन रेखाएं हैं। किस प्रकार के हैं देखिएगा। यहाँ पे ये रेखा है, ये पहली रेखा है और इस रेखा को कहते हैं स्वास्थ्य की रेखा। ये रेखा हमारे स्वास्थ्य के बारे में, हमारे आरोग्य के बारे में और तंदुरुस्ती के बारे में बताती है। निश्चित रूप से स्वास्थ्य की दृष्टि से आपका जीवन बहुत अच्छा रहने वाला है और रहता चला आया है। शारीरिक स्वास्थ्य के हो, मानसिक स्वास्थ्य हो, बहुत ज़्यादा नहीं बिगड़ेगा और नहीं बहुत ज़्यादा जो है बहुत कष्टकारी जो है यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरी बात अगर हम देखते हैं, यहाँ पे एक रेखा और आ रही है, इसको कहते हैं धन की रेखा, संपत्ति की रेखा। ये रेखा भी आपकी बहुत अच्छी है। संपत्ति बहुत ज़्यादा ना हो, धन बहुत ज़्यादा ना हो, लेकिन ऐसा समय नहीं आने वाला है कि किसी के आगे झुकना पड़े, शर्मिंदा होना पड़े या कहीं ना कहीं जो है धन के मामले में बहुत ज़्यादा परेशान होना पड़े, ऐसी स्थिति नहीं आएगी। हाँ, आपकी जो संपत्ति की रेखा है कहीं ना कहीं एकाएक यहाँ पे हृदय रेखा में समाहित हो रही है, एक स्पष्ट तरीके से शनि पर्वत पे नहीं जा रही है। तो एक बात का ध्यान रखना है। उसके साथ साथ अंगूठे को भी देखें तो सेकंड पूर्वक काफी लंबा दिखाई दे रहा है। एक तो जीवन में आने वाले समय में छप्पनवें वर्ष की आयु से, विशेषकर छप्पनवें वर्ष की आयु के बाद जल्दबाजी में और भावनाओं के वशीभूत होकर डिसीजन नहीं लेना है, अन्यथा आप स्वयं के विकास को अवरुद्ध कर लेंगे और फिर उस डेवलपमेंट को पाना, उस प्रोग्रेस को पाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। दूसरी बात होती है, जब भी करियर और धन की रेखा जो है एकाएक हृदय रेखा पे से आगे नहीं बढ़ पाती है या हृदय रेखा पे रुक जाती है, तो व्यक्ति कुछ निर्णय भावनाओं में आके या जल्दबाजी में कर लेता है।
दूसरी, कहीं ना कहीं वो स्टेबिलिटी आने में बहुत समय लग जाता है, बहुत टाइम लग जाता है धन और करियर के मामले में, जो वास्तव में बहुत जल्दी आनी चाहिए थी। भले ही आप सरकारी नौकरी की प्राप्ति कर लो, उच्च पद की प्राप्ति कर लो, लेकिन कहीं ना कहीं संतुष्टि वाली जो चीज़ है वो ये रेखा पूर्ण न हो तो कम दिलाती है। तो और विशेषतर सावधानी ये भावनाओं पे रखनी पड़ती है, ये चीज़ यहाँ दिखाई दे रही है। लेकिन मणिबंध की ये रेखा बहुत साफ है, बहुत सुथरी है, बहुत अच्छी है। तीसरी रेखा है ये, इसे कहते हैं हम सुख की रेखा। देखिएगा, आपके पास स्वास्थ्य है, आपके पास धन है, अगर सुख नहीं है तो कोई फायदा नहीं होता इन दोनों रेखाओं का। हाँ, आपके पास ये तीसरी रेखा है, ये बता रही है कि आप अपने स्वास्थ्य, धन और ऐश्वर्य भोगने का सुख प्राप्त करेंगे और प्राप्त कर रहे हैं, ये भी ये रेखा बता रही है। अब चौथी रेखा अगर ये पूर्ण होती है तो ठीक है, क्योंकि ये जब किसी के हथेली में पूर्ण होती है तो सम्राट योग दिलाती है, सम्राट जैसा जीवन हो जाता है और राजमुद्रिका उस व्यक्ति की हथेली में होती है। कहीं ना कहीं ये रेखा कुछ ना कुछ जरूर दिलाती है, ये राजयोग तो जरूर बनाती है, चाहे व्यक्ति जो है आ, सरकारी नौकरी कर रहा है नहीं कर रहा है, इससे कोई मतलब नहीं, लेकिन राजयोग बनाती है। व्यक्ति अगर व्यापार में भी होगा तो भी श्रेष्ठता हासिल करेगा और अपनी जो है नौकरी में भी होगा तब भी उसका जीवन बहुत सुंदर रहेगा, एक प्रभावशाली जीवन। अंदर से कैसा भी हो वो उसको मालूम रहता है, लेकिन बाहर लोगों के देखने में एक वैभवशाली जीवन, एक शानदार जीवन ऐसे लोगों का दिखता है। आपकी हथेली में तीन बहुत सुंदर रेखाएं हैं। ये इस बात का भी द्योतक है कि पूर्व जन्म के आपके बहुत अच्छे कर्म रहे हैं, उच्च कर्म रहे हैं, जिसकी वजह से आपको मनुष्य योनि प्राप्त हुई है, जिसकी वजह से ऐसे कुल में आपका जो है समर्पण हुआ है, आपका जो है जन्म हुआ है और संतों की कृपा आपके ऊपर है। चाहे वो कोई भी संत हो, लेकिन संत जो है वो चीज है जो भगवान के बहुत करीब माने जाते हैं। हर जगह भगवान नहीं जाता है, इसलिए जिस पे संतों की कृपा हो उस पे ये समझेगा सभी देवी देवताओं की कृपा अनायास ही उस व्यक्ति के पास है। जो व्यक्ति अपने क्षेत्र में अच्छी खासी नॉलेज रख पाता है और धन के मामले में भी श्रेष्ठता हासिल करता है। ये आपकी हथेली में ये मणिबंध की रेखाएं दिखा रही हैं।
यहाँ पे अगर आप देखें, ये वाला जो पोरवा है एकदम स्पष्ट है, नुकीला है। इच्छा शक्तियाँ भी ऐसे व्यक्ति के अंदर रहती ही रहती हैं। ये इच्छा शक्तियों को दिखा रहा है कि व्यक्ति के अंदर इच्छा शक्ति भी है। ये बहुत ज़्यादा लंबा है तो इस बात का द्योतक है कि तर्क शक्ति व्यक्ति की बहुत ज़्यादा है। लॉजिकल तरीके से अपने तर्क को रख सकता है, लेकिन हर विषय पे तर्क करेगा, ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जल्दबाजी में फैसले नहीं लेने हैं। वो छप्पनवें वर्ष के बाद कहीं ना कहीं गड़बड़ हिसाब किताब दे सकता है। इस बात का आपको जो है विशेष ध्यान रखना है। आप देखेंगे हथेली में इस प्रकार से जा रहा है और इस प्रकार से है, फिर ये इस प्रकार से जाता हुआ दिखाई दे रहा है। शानदार योग की आकृति है, बहुत सुंदर है। ये कहती है कि भावुक किस्म का आपका व्यक्तित्व है, इमोशनल भी व्यक्ति हैं आप। और ख़ास तौर पे देखा जाए तो आपका चंद्रमा भी यहाँ पे गद्दी नुमा बनता हुआ दिख रहा है। आ, आगे आने वाले समय में बहुत ज़्यादा गद्दी नुमा बन जाएगा ये। तो कहीं ना कहीं नाजुक हृदय का व्यक्तित्व दे रहा है। दूसरी बात है, आप तहजीब पसंद व्यक्ति हैं। अच्छे सलीके से जीवन जीना आपको बहुत अच्छा लगता है, इस बात का ये द्योतक है। और क्या कह रहा है कि कम पैसे में भी आप बहुत अच्छे से रह सकते हैं, लेकिन थोड़ा दिखावा भी आपको पसंद है, क्योंकि सूर्य की रेखाएँ एक समय पे अच्छी खासी विकसित रही होंगी, जो ये रेखाएँ हैं। अब तो थोड़ा ये थोड़ा जो है दूषित है, लेकिन अच्छी रही होंगी और अभी भी इसका प्रभाव है। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अच्छे से पहनना, अच्छे से अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने मेंटेन को करना, ये सारी चीज़ें भी आपके साथ जुड़ी हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है स्पष्ट अवस्था में। और एक सबसे बड़ी खासियत देखिएगा, कैसे योग बनते हैं। आप देख रहे हैं ना, इस प्रकार से ये बनी हुई है। थोड़ा मैं इसको मिटा के दिखाऊं आपको। देखो इस प्रकार से बनी हुई है, यूँ यूँ और यूँ बनी हुई है ना, सुंदर तरीके से। इसके अलावा अन्य हथेलियों पे देखो, सेम बनी हुई है अन्य उंगलियों पे यूँ, ये देखिएगा आप, यूँ बनी हुई है, सेम बनी हुई है। अन्य उंगलियों पे भी सेम आकृति बनी हुई है।
ऐसा जातक अच्छा खासा नॉलेजेबल होता है, नॉलेज बहुत अच्छी है आपके अंदर और जीवन को अपने सहारे से ऐसे लोग ऊपर बढ़ाते हैं। आप भी अपने ही सहारे से अपने जीवन को ऊपर बढ़ाते हुए दिखाई दे रहे हैं। किसी की सहायता ना भी मिले तो भी ऐसे लोग जो है जीवन को बहुत आगे बढ़ा देते हैं। आपका ऐसा व्यक्तित्व है कि आप अपने जीवन का सार को समझ रहे हैं, जीवन के मंथन को मथते हुए और अपने जीवन को लगातार आगे बढ़ाकर ले जा रहे हैं। बहुत अच्छा व्यक्तित्व आपका निखर कर आता हुआ दिखाई दे रहा है और कहीं ना कहीं बहुत अच्छी लेखन की कला की आपके पास जो है कला भी दिखाई दे रही है। किसी न किसी आर्ट में, किसी न किसी कला में आपका मन डूबा रहता है और संगीत प्रेमी भी आप दिखाई दे रहे हैं। लेकिन थोड़ा देखिएगा, सर्दी है, जुकाम है, नजला है, खांसी है, इस प्रकार की शिकायत कभी कभार रह सकती है। थोड़ा इसमें जो है सावधानी रखें। एक सावधानी और जरूर रखें, अगर आप व्यापार कर रहे हैं तो जिसके साथ कर रहे हैं ठीक है तो चलाते जाइएगा, लेकिन आपकी हथेली में ज़्यादातर पार्टनरशिप में कार्य नहीं दिखाई दे रहा है। इंडिविजुअल आप किसी कार्य को करना चाहें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ये आपकी हथेली में यहाँ पे स्पष्ट तरीके से दिखाई दे रहा है कि अपने जीवन को मथते हुए, उसके सार को समझते हुए आगे बढ़ाकर ले जाएंगे और ले आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तहजीब पसंद व्यक्तित्व भी आपका बहुत सुंदर दिखाई दे रहा है। एक चीज और देखिएगा, फिर हथेली में और चीजों को देखते हैं। जो आपकी यहाँ पे हृदय की लकीर है, सीधी सीधी, कोई इधर उधर की बातें नहीं है, ये सीधी जा रही है। और इंडेक्स फिंगर के नीचे जो बृहस्पति है, मिडिल फिंगर के नीचे जो शनि है, इसके बीच में जा रही है, मानी किसी एक पर्वत पे नहीं जा रही। जब बीच में जा रही है तो इसका प्रभाव, इसका प्रभाव, दोनों का बलाबल इस पे आ रहा है। और जब दोनों का बलाबल आता है तो क्या कहता है? आपकी महत्वाकांक्षा को कह रहा है कि आप बहुत बड़े महत्वाकांक्षी भी हैं। सोच हमेशा से आपके आगे बढ़ने की रही है और अभी भी वही बनी हुई है। बृहस्पति के कारण आपकी जो इच्छा है वो एक सर्वश्रेष्ठतम स्तर की रही है कि वहां तक पहुंचना है।
और अभी भी यही दिखाई दे रही है। लेकिन वहीं शनि पर्वत के चलते, इसके प्रभाव के चलते आगे बढ़ने के लिए मेहनत करनी पड़ी, करेंगे, जुगाड़ लगाना पड़े लगाएँगे, इन किन प्रकार जो भी हो जाए करेगा उसको व्यक्ति, क्या शर्म है उसमें। ये भी यहाँ पे साफ तौर पे दिखाई दे रहा है। यहाँ पे एक चीज और देखिएगा, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सबसे छोटी उंगली लिटिल फिंगर, जिसको हम कनिष्ठा कहते हैं, कर्व ले रही है, झुक रही है रिंग फिंगर की तरफ। ये इसका झुकाव क्या बताता है कि धन के मामले में ललक पैदा करेगा ये, और ये इसके पहले पूर्व तक लगभग पहुँच रहा है, पूरा पहुँच रहा है। ये अत्यंत श्रेष्ठ अवस्था बताती है। ऐसा व्यक्ति ज़्यादातर आप लोगों को व्यापारी वर्ग का व्यक्ति मिलेगा। प्रैक्टिकल अगर आप देखेंगे तो व्यापारी वर्ग का व्यक्ति होता है। अगर ये व्यक्ति नौकरी करता है तो चाहे प्राइवेट नौकरी करे चाहे सरकारी नौकरी करे, ऐसा व्यक्ति जो है अधिकारी लेवल का व्यक्ति होता है, उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, अपने जीवन में श्रेष्ठ और सफलतम व्यक्ति होता है। और एक बहुत बड़ी खासियत ऐसे लोगों के पास होती है कि ज़्यादातर ऐसे लोग अपनी ही बलबूते पर कुछ करने वाले होते हैं, और ये गुण आप में भी अच्छी स्थिति में यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। दूसरी अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये उंगली भी पूरी तरह से झुक रखी है, कर्व ले रही है और कहीं ना कहीं मिडिल फिंगर की तरफ इसका झुकाव बन रहा है। तो व्यक्ति के अंदर यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा, विस्तार पाने की इच्छा को ये प्रबल कर रही है। अगर उंगलियाँ मिलाने पे ये गैप रहता है तो ये नेगेटिव जरूर है, क्योंकि ये गैप रहता है तो दो चीज़ें होती हैं। एक तो व्यक्ति अपने मन मुताबिक अपने पितरों की सेवा नहीं कर पाता है, अपने मन के मुताबिक करता तो है लेकिन मन मुताबिक नहीं कर पाता है। दूसरी बात, ये गैप बताता है कि जब शनि साढ़े साती में हो, बकरी में हो या जो है ढैया में बैठा हो, तो उसका प्रभाव ऐसे व्यक्ति के ऊपर, ऐसे व्यक्ति के जीवन में ज़्यादा पड़ता है। आपके ऊपर ये पड़ता हुआ दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे अगर देखें तो थोड़ी सी इंडेक्स फिंगर से बड़ी आपकी रिंग फिंगर दिखाई दे रही है, लेकिन मिडिल फिंगर से छोटी है। ये अच्छा है। आपके अंदर कहीं ना कहीं रिस्क लेने की क्षमता आंशिक रूप में है, लेकिन है। जोखिम उठाने की क्षमता आंशिक रूप में लेकिन है।
और अगर उठाते हैं नुकसान हो जाता है, सपोज, ऐसा नहीं हर समय फायदा हो रिस्क उठाने में, नुकसान हो जाता है तो उसको सहन करने की क्षमता भी है, टूट कर बिखरना नहीं जानते, सहन करने की क्षमता है, हिम्मती स्वभाव है। और शास्त्र कहता है कि ये उंगली अगर इस उंगली से बड़ी हो तो व्यक्ति निश्चित तौर पे, व्यक्ति निश्चित तौर पे उसको यश की प्राप्ति करता है, यशस्वी होता है। आप यशस्वी होंगे। समाज में मान प्रतिष्ठा यश पाने वाले, फेम पाने वाले लोगों में से एक हैं और सफलतम व्यक्तियों में से भी एक होंगे। ये आपकी हथेली की ये उंगली बता रही है। अब हमने जो है, जो रिसर्च की है, जो हमारे पास फीडबैक आया है, हमने देखा है अगर किसी व्यक्ति की ये उंगली बड़ी हो, इस उंगली से थोड़ा भी, और इससे छोटी हो, साथ में ये बड़ी हो और इस उंगली के पहले पूर्व तक पहुंच रही हो, और उस समय पर आपका बृहस्पति बहुत सुंदर हो, शनि बकरी न हो, सूर्य दूषित न हो, बहुत ज़्यादा दूषित न हो, थोड़ा मोड़ा तो कोई बात नहीं, लेकिन बृहस्पति जी अच्छे हों, तो क्या होता है, ये राजयोग देती हैं। 99.9% मामले में ऐसा व्यक्ति सरकारी नौकरी में या इससे संबंधित क्षेत्र में काम को पाता है। एक परसेंट किसी परिस्थितिवश अगर ऐसा व्यक्ति सरकारी क्षेत्र या इससे संबंधित क्षेत्र में काम नहीं पाता हो तो फिर ऐसा व्यक्ति व्यापार में जाता है और व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करता है और व्यापार के नाम से ही जाना जाता है। बहुत बड़ी पहचान ऐसा व्यक्ति बनाता है। अगर व्यक्ति सरकारी नौकरी में न गया, व्यापार में न गया और प्राइवेट सेक्टर में घुस गया तो फिर उसका कोई वजूद नहीं रहता है, क्योंकि वो उसको सूट नहीं करता है। ऐसे व्यक्ति को सरकारी नौकरी क्षेत्र में जाना चाहिए या नहीं जाता है तो फिर व्यापार में जाना चाहिए। अगर नहीं जाता है तो फिर ये राजयोग भंग हो जाता है, फिर उसको सूट नहीं करता है। भले ही उसकी पर्सनालिटी बहुत अच्छी रहती हो, वो एक रुपया कमाता हो, लेकिन वैभव हो, बाहर वाले सोचते हैं उसके पास पता नहीं कितना वैभव है, एक चमक हो, एक ग्लैमर हो, एक यश हो, लेकिन फिर भी वो चीज़ नहीं होती है जिसके लिए उसकी एक बहुत सुंदर पहचान हो। तो ऐसे लोगों को सरकारी नौकरी की कोशिश करनी चाहिए या इससे संबंधित क्षेत्र में जाना चाहिए। अगर नहीं जाते हैं तो फिर व्यापार में जाना चाहिए और व्यापार में निश्चित ही उत्कृष्टता को हासिल ऐसा व्यक्ति करता है, राजयोग का भोग प्राप्त करता है।
तो ये आपकी हथेली की उंगलियाँ यहाँ पे दिखाती हुई नजर आ रही हैं। मिडिल फिंगर थोड़ा हल्की कर्व ले रही इस तरफ, देखेगा अपने आप आपके मुंह पे देने के लिए कोई नहीं ले आता है। ये कह रही है कि जो भी प्राप्त हुआ है, जो भी प्राप्त होगा स्वयं की मेहनत के बल पे होगा। ईश्वर भी आपके साथ रहेगा, लेकिन जो भी प्राप्त होगा वो अपनी मेहनत के बल पे होगा। और किसी चीज़ को प्राप्त करने के लिए कुछ ज़्यादा मेहनत, ज़्यादा परिश्रम प्राप्त करनी होगी, करना होगा आपको, ये भी बता रहा है। ये सीधी खड़ी है, कहीं ना कहीं लीडरशिप के गुणों को दिखाती है कि आपके अंदर के एक कोने में लीडरशिप के गुण हैं और महत्वाकांक्षा के गुण भी यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। हम अगर मस्तिष्क रेखा को देखते हैं, मस्तिष्क रेखा भी आपकी बहुत सुंदर है, एक विवेकवान व्यक्तित्व को जन्म दे रही है मस्तिष्क रेखा, बौद्धिक स्तर को जन्म दे रही है, अच्छा खासा बौद्धिक स्तर है। हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचना, कुछ ना कुछ जीवन काल के लिए योजनाएं बनाना, इस चीज को भी ये दिखा रही है। हाँ, यहाँ पे अगर देखें तो इस तरह से जो है एक बहुत बड़ा वर्ग भी, सॉरी इसको त्रिकोण भी बन रहा है। ये ज़्यादातर पैतृक संपत्ति को इंगित करता है। अगर व्यक्ति के पास पैतृक संपत्ति है तो पैतृक संपत्ति की व्यक्ति को प्राप्ति होगी। यहाँ पे देखें करियर और धन की रेखा जिस तरह से निकल रही है, यहाँ पे भी हृदय रेखा में एक बन रहा है, कहीं ना कहीं व्यक्ति प्रॉपर्टी अर्जित करेगा, चाहे छोटे रूप में करे बड़े रूप में करे, लेकिन अगर व्यक्ति कोशिश करता है तो प्रॉपर्टी व्यक्ति को प्राप्त होती है। ये भी यहाँ पे दिखा रही है। एक रेखा देखें आप इस तरह से आती हुई दिखाई दे रही है, एक रेखा यहाँ से आती हुई दिखाई दे रही है। ये नाड़ी रेखाएं भी हैं। ये कहीं ना कहीं जीवन में तनाव की स्थिति देती हैं, आपके कार्यों को अड़चन देती हैं और कहीं ना कहीं जो है उतार चढ़ाव भी देती है और आपके जो डेवलपमेंट है, प्रोग्रेस है, उसको रोकने का कार्य भी करती हैं। ठीक है ना, ये चीज़ें दे भी रही हैं। ऐसे नहीं है कि सब कुछ राजाओं की तरह चल रहा है, कुछ ना कुछ दे भी रही हैं। पूरी हथेली में अगर देखते हैं तो रेखाओं का जाल बनना शुरू हो गया है। ये व्यक्ति के वर्तमान समय को इंगित करता है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई उलझन व्यक्ति के दिमाग में चल रही है, जिसके कारण रेखाएं आनी शुरू हो गई हैं। किसी चीज को लेकर व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोचने बैठ गया है, डीपली सोचने बैठ गया है, जिसके कारण हल्का तनाव, कन्फ्यूजन की स्थिति, दुविधा की स्थिति आने बैठ गई है, उलझन की स्थिति आने बैठ गई है, जिसके कारण हथेली में इसका प्रभाव पड़ रहा है।
और जब ये रेखाएँ ज़्यादा होने बैठ जाती हैं तो व्यक्ति के डेवलपमेंट को, व्यक्ति के प्रोग्रेस को अवरुद्ध करने का कहीं ना कहीं काम करती हैं। आपके जो प्रयास हैं पूर्ण रूप से सफल नहीं हो पाते हैं। इसका प्रभाव आपके आर्थिक क्षेत्र पे भी पड़ता है, आपके सफलता के स्तर को भी ये घटाती है और कहीं ना कहीं इसका प्रभाव आपके रिश्तों पर भी पड़ता है। और सबसे ज़्यादा प्रभाव आपके आर्थिक क्षेत्र पे, आपके कार्य के क्षेत्र पे, आपके मन पे पड़ता है। तो इसका जो है योग और ध्यान क्रिया द्वारा हमें इस चीज़ को मिटाना जरूरी होता है, अन्यथा ये ढाई साल, फिर पाँच साल, फिर साढ़े सात साल, फिर अपने आगोश में ले लेती है। और व्यक्ति राजा भी हो, सम्राट भी हो, उसको अपने आगोश में दबा लेती है, क्योंकि कंफ्यूजन इतना कर लेते हैं, डिसीजन व्यक्ति सही नहीं ले पाता है और निर्णयों के कारण अपना निरंतर नुकसान पे नुकसान करता जाता है। यहाँ पे अगर जीवन की रेखा देखें, इस तरह से जो है आती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ से एक रेखा जो जारी है और यहाँ पे एक मछली का शानदार चिन्ह बन रहा है और ये रेखा केतु पे जा रही है। देखिएगा, कुछ भी हो, जीवन चाहे कैसा भी चल रहा हो, लेकिन एक बात तो है कि कहीं ना कहीं इस जीवन में भी आप उच्च कर्म ही कर रहे हैं, जिसके कारण आपका जीवन की जो सत्यता है वो मोक्ष की प्राप्ति पे अटकी हुई है कि मोक्ष की ही प्राप्ति होगी, परिनिर्माण की प्राप्ति होगी। कहीं ना कहीं मुक्ति की तरफ जीवन जाता हुआ दिखाई दे रहा है। केवल धन के लिए सोचना, भौतिक सुख सुविधाओं के लिए सोचना ये नहीं रहेगा। धीरे धीरे जैसे उम्र बढ़ रही है, ये चिन्ह भी बना रहा है कि व्यक्ति कहीं ना कहीं धार्मिक प्रवृत्ति का है, निश्चित ही धार्मिक प्रवृत्ति का है। और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, अध्यात्म के क्षेत्र में व्यक्ति उन्नति करेगा। इस मनुष्य जीवन का वास्तव में गुण तत्व क्या है, इस मनुष्य जीवन का वास्तव में जो है अर्थ क्या है, जो गुप्त ज्ञान है उसकी प्राप्ति होती हुई दिखाई दे रही है। ये रेखा है, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, एक तो व्यक्ति की वाक शक्ति में वृद्धि हो जाती है। कई बार वो कुछ ऐसा बोल जाता है कि वही चीज हो जाती है, आशीर्वाद के रूप में बोला या किसी रूप में बोला, वो वाक सिद्धि प्राप्ति करता है। जो बोलता है वही चीजें हो जाती है, अनायास ही बोल लेता है। क्या घटने वाला है उसका आवाज कहीं ना कहीं कुछ हो जाता है, यार कुछ होने वाला है, चाहे अच्छा हो बुरा हो। ये चीज भी आपकी हथेली में यहाँ पे साफ तरह से दिखाई दे रही है। एक रेखा इधर से जा रही है सूर्य की तरफ, भाग्य की रेखा से। ये जितनी स्पष्ट होती जाएगी, सुंदर होती जाएगी, आपकी उन्नति को बढ़ाएगी और उन्नति का क्षेत्र को विकसित करेगी। ये रेखा यहाँ से जाती हुई दिखाई दे रही है। ये आपके अंदर व्यापारिक गुणों में वृद्धि कर रही है। व्यापार को तो नहीं दे रही है, लेकिन व्यापारिक जो है वृद्धि करती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन यहाँ पे कहीं ना कहीं कट का हिसाब है, तो ये ठीक नहीं दिखाई दे रहा है। एक रेखा अगर आप देखेंगे यहाँ पे भी दिखाई दे रही है। अगर ये नेगेटिव ऊर्जा आपकी हथेली से हट जाती है तो इस रेखा का बहुत ज़्यादा प्रभाव आपके जीवन पे पड़ेगा। एक तो आपको बिना कहे दूसरों का सहयोग मिलना शुरू हो जाएगा और ईश्वर की जो कृपा आपके ऊपर है उसका फलादेश मिलना आपको शुरू हो जाएगा। दूसरा, आप में जो अच्छी प्रतिभा है, तीव्र बुद्धि जो है और जिसका पूरा प्रयोग उपयोग नहीं कर पा रहे हैं उसका कर पाएंगे। जो सोचने और समझने की शक्ति आप में निहित है वो विशेषकर उभर कर आती हुई दिखाई दे रही है। और कहीं ना कहीं आने वाले समय में आपका व्यक्तित्व जो रहेगा बहुत ज़्यादा प्रभावशाली रहेगा, इस बात की ओर जो है ये इशारा कर रही है। अब यहाँ पे देखिएगा, एक रेखा इस तरह से जा रही है, एक रेखा इस तरह से जा रही है और यहाँ पे देखिएगा ये जो है त्रिकोण बन रहा है, यहाँ पे देखिएगा ये त्रिकोण बन रहा है, यहाँ पे देखिएगा ये त्रिकोण बन रहा है, यहाँ पे त्रिकोण बन रहा है, यहाँ पे जो है वर्ग बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे वर्ग बन रहा है, यहाँ पे त्रिकोण बन रहा है, मंदिर का भी साइन बन रहा है। एक्चुअली में ये तो मंदिर का ही साइन है। चंद्रमा पे, चंद्रमा पे मंदिर का साइन और चंद्रमा का प्रभाव क्या कहता है? चंद्रमा एक्चुअल मन का कारक है, इसको धर्म क्षेत्र माना गया है और ज्योतिष में इसे धर्म का क्षेत्र के साथ साथ यात्राएं देखी जाती हैं। और किसी मंदिर पे अगर इसका प्रभाव पड़ रहा है तो मन भी मन ही मंदिर हो जाते, संत की बहुत बड़ी कृपा हो जाती। ऐसे लोगों को ही समय पे गुरु मिलते हैं, ऐसे लोगों को ही समय में जो है संत का सानिध्य प्राप्त होता है, चाहे अदृश्य रूप में हो चाहे भौतिक रूप में हो, कहीं ना कहीं चाहे वो ही संत नुमा हो जाए, लेकिन इस चीज को दिखाता है। और विषम से विषम परिस्थिति आने पर भी धैर्य नहीं खोता है ऐसा व्यक्ति। ये बात आपकी हथेली में साफ दिखाई दे रहा है। इस रेखा पे, भाग्य की रेखा पे त्रिकोण अपने आप में बताता है कि कहीं ना कहीं व्यक्ति चाहे अंत समय में हो तो भी अपने घर का सुख प्राप्त करेगा, अचल संपत्ति का लाभ मिलेगा। ये पैतृक संपत्ति को दिखाता है, ये अपनी खरीदी हुई संपत्ति को दिखाता है। आपकी हथेली में जो है ये चीज़ें साफ सुथरी स्थान में दिखाई दे रही हैं। एक चीज़ की और तरफ और चलते हैं, फिर आपके ग्रहों की ओर जो है थोड़ा आ जाते हैं। क्या कह रहा है आपका ग्रह?
ये भावनाओं के वशीभूत होकर गलत निर्णय ले सकते हैं, फिर अपनी डेवलपमेंट को, अपनी प्रोग्रेस को अवरोध कर सकते हैं। ये जल्दबाजी में बता दिया है हमने। यहाँ पे आप देखेंगे लगातार जो है कहीं ना कहीं जो है यहाँ पे भी है, बहुत दिखाई नहीं दे रहा है इस पिक्चर में, लेकिन दूसरी पिक्चर में देखा मैंने, यहाँ पे भी एक चतुष्कोण बन रहा है और यहाँ पे भी एक चतुष्कोण बन रहा है। बृहस्पति का प्रभाव इस पे पड़ रहा है, बहुत सरल तरीके से देखा है मैंने। देखे ये व्यक्ति के अंदर कुशल प्रशासक के गुण देते हैं। ऐसा व्यक्ति कितने भी गरीब परिवार में जन्म ले तो भी अपनी योग्यता और अपने लग्न के बल पे उच्च पद की प्राप्ति करता है। दूसरा, अपने क्षेत्र में व्यक्ति इस प्रकार से जो है ज्ञान अर्जन कर लेता है कि उसकी टीचिंग तक दे सके। ये इस बात का द्योतक यहाँ पे दिखाई दे रहा है। शुक्र का पर्वत बहुत ज्यादा उठ गया है वर्तमान समय में। जब ये इस प्रकार से नुकीला हो जाता है और एक ही जगह पे उठ जाता है, यहाँ से भी यूँ यूँ करके और यहाँ पे उठ जाता है, तो ये मानसिक परेशानियों को जन्म देता है। किसी चीज को लेके व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोचता है, चिंता भी करता है और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद भी पूर्णता नहीं आती है। और जो सुख है, क्योंकि ये सुख कारक कारक है, उसमें ये कहीं ना कहीं जो है लाख प्रयास करने पे भी उसकी प्राप्ति करवाने में दुविधा डालता है, देर करवाता है। मंगल आपके जो है दोनों ठीक है, कहीं ना कहीं जो पराक्रम आपके अंदर है, एनर्जेटिक स्वभाव है, इन्हीं मंगल के कारण है। बृहस्पति भी ठीक है, लेकिन थोड़ा सा शनि की तरफ खिसक रहा है। अगर ये ज़्यादा खिसक जाता है तो परिवार को लेकर चिंता का भाव जगाता है। कहीं ना कहीं परिवार को लेकर चिंताएँ व्यक्ति के मन में होती हैं। लेकिन ठीक है, अगर ये ठीक रहता तो आने वाले समय में कहीं ना कहीं जो है सांसारिक सुख, पारिवारिक सुख की प्राप्ति होगी। शनि आपका बहुत बेहतरीन नहीं कहा जाएगा। कभी-कभी बेवजह की चिंताएँ ये दे सकता है और कभी-कभी कार्यों में रुकावट का संकेत दे रहा है। निश्चित तौर पे ये दूषित भी है और ये जो है बैठा हुआ भी है। आपके शारीरिक चक्कर वर्तमान समय में सूर्य के चक्करों के साथ तालमेल में नहीं है, जिसके कारण आपके जो प्रयास हैं पूर्णतः सफल हो रहे हैं, इसमें संदेह है। आप जो मेहनत कर रहे हैं, जो परिश्रम कर रहे हैं, उसका पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट आपको मिल पा रहा है, ये उस रूप में जो है नहीं दिखा रहा है, मानी संदेह पैदा कर रहा है। आपके अंदर जो क्वालिटी है, जो योग्यता है, उस तरह से चीज़ें उभर कर आ रही हैं, निखर कर आ रही है, उसमें संदेह पैदा कर रहा है। आपका सफलता का जो स्तर होना चाहिए वो वास्तव में है, इस चीज़ को ये जो है थोड़ा डैमेज कर रहा है, स्तर को घटा रहा है।
आप अगर व्यापार कर रहे हैं, वो विस्तार, वो फैलाव आपको मिल पा रहा है, क्वेश्चन मार्क लगा रहा है। जो आप नौकरी कर रहे हैं, वो ग्रोथ जिसके लिए आपने अपना सब कुछ अपने को खपा दिया है, क्या वो ग्रोथ मिल पाई है या मिल रही है, वो चीज़ में ये प्रश्न चिन्ह लगाता हुआ दिखाई दे रहा है। इसको सूर्य क्रिया द्वारा आपको ठीक करना है, ये निश्चित है। अब यहाँ पे अगर बुध देखें, बुध आपका ठीक है, आने वाले समय में जो है अच्छी अवस्था में आ रहा है। चंद्रमा की स्थिति देखें, चंद्रमा की स्थिति लगभग ठीक है, आने वाले समय में मजबूती की ओर आ रहा है। अभी कैसा भी हो, लेकिन आने वाले समय में ये कहीं ना कहीं आपको जो है मजबूत रखेगा मन के रूप में, कॉन्फिडेंस लेवल को हायर करेगा और कहीं ना कहीं शरीर के हार्मोनल सिस्टम को भी बढ़ाएगा और आपके अंदर क्रिएटिविटी लाएगा। ये आपकी हथेली का चंद्रमा कह रहा है। कुल मिला के देखा जाए तो थोड़ी सी उपाय करने बहुत ज़रूरी हैं, क्योंकि ये होने से नेगेटिव ऊर्जा रहती है, सारी चीज़ें जो है कन्फ्यूजन में ही रहती है व्यक्ति की, ज़्यादातर कार्यों में रुकावट आना, इन चीज़ की ये इस प्रकार से उठा रहता है तो सुख में थोड़ी कमी देता है और मानसिक परेशानियों में वृद्धि करता है। बहुत सारी चीज़ें हैं, पूरा विस्तृत विवरण मैंने आपको दे दिया है। कुछ उपाय मैं आपको दे रहा हूँ, ज़रूर करिएगा, सब कुछ जीवन में प्राप्त होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।